फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dhiraj Kumar और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। देखिए, ये एक हमारी सीरीज़ चल रही है हंड्रेड प्लस सीरीज़ पजल की। इसमें क्लास नंबर फोर्टी वन चल रही है आज। फोर्टी नंबर मतलब forty one, class number forty one है। देखो, इसके अंदर मैं आपको पजल करवाऊंगा बैंक पीओ से और क्लर्क वाली, मतलब पीओ से रिलेटेड जो गैंग क्लर्क से रिलेटेड मतलब कि पजल है। इसमें हम सौ से ज़्यादा पजल करेंगे, मतलब कि इसमें सौ से ज़्यादा पजल करवाने का टारगेट है। आपको सौ से ज़्यादा पजल मिलेंगी, मगर ये सारी जो भी पजल मिलेंगी ये प्री ओरिएंटेड है, मतलब प्री एग्जाम में ही आएंगी, ऐसी टाइप की पजल डिज़ाइन करी है। तो देखो, इससे पहले फोर्टी क्लास हो चुकी है। यदि किसी स्टूडेंट ने क्लासेस ना देखी हो तो वो देख ले, आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। देखो, आज का टॉपिक कौन सा है, मतलब कौन सी पजल है हमारी, Square, मतलब Square पजल है। देखो, इस तरह की पजल, मतलब Square वाली पजल मैंने अभी तक करवाई नहीं थी, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे। देखो, Square वाली पजल है ना, तो आप मैंने आपको सर्कल करवाए थे, सर्कल के कॉन्सेप्ट्स करवाए हैं सारे। तो जो कॉन्सेप्ट उसमें लगते थे, मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट पूरे नहीं लगेंगे, थोड़े लगेंगे। जैसे कि इसमें लेफ्ट राइट का पोजीशन होता था ना, किस तरीके से, वो आपके इसमें लग जाएंगे, क्योंकि ये भी सिटिंग अरेंजमेंट है। अगर इन देख रहा है तो कैसे लेफ्ट लेते थे, मैंने बताया था, कॉन्सेप्ट क्लास में देख लेना। अगर बाहर देख रहा है कोई मेंबर, मतलब आउटसाइड the centre या आउटसाइड the कह लो Square, तो उसमें किस तरीके के कॉन्सेप्ट्स वो वहाँ पे देख लेना। बाकी मैं यहाँ पर भी बताऊँगा इसमें किस तरीके के कॉन्सेप्ट्स लगेंगे। तो चलो हम चलते हैं आज की पजल पर। ये देखो, ये पजल है, ठीक है। अब पजल को देखो, पहले हम अच्छी तरह पढ़ेंगे क्या लिखा है। देखो, एट फ्रेंड्स, ये नेम दिए हैं, are sitting on a square table, एक Square टेबल पे बैठे हैं, but not necessary in same order, मतलब ये नहीं जिस ऑर्डर में ये दे रखे हैं इस ऑर्डर में हो। Four person are sitting at the corner of table. देखो, ये इसमें इंटरेस्टिंग पॉइंट है, मैं आगे समझाऊंगा। बोल रहा है चार पर्सन बैठे हैं corner of table and facing towards centre, मतलब जो चार पर्सन मतलब कॉर्नर पे बैठे हैं ना, वो इनसाइड देख रहे हैं। फेसिंग टूवर्ड्स सेंटर मैंने बताया था, फेसिंग इनसाइड कर लो, एक ही चीज़ होती है, मतलब अंदर की तरफ देख रहे हैं। Four person are sitting at the middle of the table, मतलब फोर पर्सन बैठे हैं मिडल ऑफ the table में, ठीक है। और वो कहाँ देख रहे हैं, आउटसाइड सेंटर, मतलब आउटसाइड मतलब टेबल के बाहर देख रहे हैं। All the above information is not necessary in same order. देखो, यहाँ से यहाँ तक है ना, ये तो पूरा इंट्रोडक्शन है, बाकी पजल तो मेरी तीन लाइन की है। मगर देखो, अगर आप इसको ढंग से नहीं करोगे, इसको ढंग से नहीं पढ़ोगे इंट्रोडक्शन, तो ये पजल गलत होने के काफ़ी चांस है। देखो, अब जो मैंने इंट्रोडक्शन पढ़ा वो मैंने इंप्लीमेंट कर लेना है। देखो, ये मैं गया आगे, देखो ये इतना बड़ा इंट्रोडक्शन था, तो देखो मैंने क्या पढ़ा, यहाँ से देखो आठ मेंबर्स में आठ मेंबर बैठा दिए। देखो यहाँ पर आया four person are sitting at corner of table. देखो कॉर्नर कैसे आता है, देखो दो ये लाइन ना, दो लाइन जहाँ पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है, ये ये मतलब ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, आपको पता है ये कॉर्नर हो गया। और लिखा है एंड फेसिंग टूवर्ड सेंटर, तो देखो टूवर्ड्स के लिए मैंने देखो अंदर बना दिया। आप ऐसे मत बनाना, आप अंदर ऐसे करोगे तो देखो इसमें रो बनाने की जरूरत नहीं है, अंदर का मतलब अंदर ही देख रहे हैं। And four person sitting middle, middle देखो ये हो गया, ये मिड में बैठे हैं, आपका एक रो के मिड में ये, एक ये और एक ये, और ये आमने सामने ही होते हैं हमेशा, ठीक है। इसी तरीके से बनाने हैं, चाहे लिखा हो ना लिखा हो।
और फेसिंग आउटसाइड, देखो आउटसाइड है तो मैंने देखो इसके इसको बाहर की तरफ यहाँ पर देखो क्लीन करता हूँ, ये देखो बाहर की तरफ ऐसे बना दिया ना रो, तो ये बाहर देख रहे हैं और लिखा बाकी बाकी तो कुछ नहीं है। तो ये देखो इस तरीके से मेरी ये पजल बनी। अब देखो क्या करना होता है, ये आपकी मतलब कि सर्कल बेस्ड पजल है, तो इसमें देखो दो कॉन्सेप्ट चलेंगे। एक तो देखो इसके अंदर क्या हो चलेगा आपका, एक तो उसमें चलेगा क्या कहते हैं कॉर्नर, कॉर्नर चलेगा, एक चलेगा मिड, ये चलेगा। और दूसरा इसमें देखो क्या होगा, आपका फेस किस तरीके से काउंट है, दो फेस काउंट करने पड़ेंगे। एक तो अंदर की तरफ देख रहा है तो उसके लिए लेफ्ट राइट मैंने बताया था, क्लॉक एंटी क्लॉक कैसे लेते हैं और आउट में कैसे लेते हैं, रिवर्स हो जाता है। देखो अब मैं देखता हूँ पजल कहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ। मेन प्रॉब्लम ये आती है कि पजल मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ। देखो देखो ये सर्कल नहीं है, पहली बात तो ये सर्कल को तो हम कैसे कहीं से भी कर सकते थे, पहली लाइन से कोई दिक्कत नहीं होती थी। देखो जैसे ये लिखा है सी सेकंड राइट, लिखा है ना C second right of A, तो क्या स्टूडेंट करेगा, देखो वो इसको ना कहीं से भी स्टार्ट कर देगा, ऐसा नहीं है। देखो क्योंकि देखो C second right of A, तो ए के बारे में मुझे पता नहीं है। देखो ए यहाँ पर मैं चलता हूँ, ये देखो इसको क्लीन करता हूँ, ए नहीं जैसे सर्कल होता तो सर्कल तो मैं ऐसे ले लेता और कहीं से भी स्टार्ट करता, मगर ए हो सकता है कि आपका मिड में बैठा हो या आपका कॉर्नर पे बैठा हो, तो मुझे दो पॉसिबिलिटी से स्टार्ट करना पड़ेगा और ये करना है। तो ये सर्कल नहीं है, ये आपका टेबल है, क्योंकि इसमें कॉर्नर और मिड की प्रॉब्लम होती है, ठीक है। उसमें तो कोई कॉर्नर मिड होता ही नहीं है सर्कल में। तो हम क्या करेंगे, देखो हम इसके अंदर अगेन इस मतलब इस टाइप की जब भी आपकी पजल आती है तो मैं फिक्स पॉइंट ढूंढता हूँ। तो इसमें क्या फिक्स पॉइंट होगा, इसमें हो जाएगा कि मुझे कोई मेंबर मिल जाए कि कॉर्नर में बैठा है या मिड में बैठा है, और फिर उससे रिलेटेड पॉइंट मिल जाए और फिर आगे वो कनेक्ट हो। देखो यही मैं ढूंढने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर। देखो मैं चलता हूँ यहाँ पर, देखो मैं गया, ये वाला पहला पॉइंट मैंने बता दिया, कोई काम का नहीं है क्योंकि मेरे पास मिड और इसका पता नहीं है ए के बारे में कहाँ बैठा है, मिड में और कहाँ पर बैठा है। पर आगे गया, A sits mid of the table. आप देखो क्या बोल रहा है, ए मिड ऑफ टेबल बैठा हुआ है, तो अब मैं इसको कनेक्ट कर सकता हूँ ना। देखो ए मिड ऑफ टेबल बैठा तो एक पॉसिबिलिटी बनेगी, और उसके राइट है सी। और आगे देखता हूँ थोड़ा, देखो only two per friends between sit C and E. देखो सी ये रहा, तो मतलब मेरी पजल एक दूसरे से कनेक्ट होती जा रही है। तो मेरा फिक्स पॉइंट ये वाला सेकंड लाइन वाला होगा, ठीक है। तो देखो इसी से मैं स्टार्ट करता हूँ, देखो कैसे करता हूँ। देखो मैंने यहाँ पर स्टार्ट करा हुआ, देखो ये मैंने बनाया, ये देखो स्टार्ट करा, देखो क्या बोला है, A sits middle mid of the table, A sit middle mid, ये देखो मिड ये वाले हैं, एक दो तीन चार। तो आप क्या करो, ए को यहाँ बिठा लो, यहाँ कहीं पे भी चारों में बिठा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर पहली बार जहाँ पर बिठाओगे वहीं से स्टार्ट करना है, फिर बार बार चेंज नहीं होता। तो देखो मैं तो यहीं बैठाऊंगा, आपको पता होगा मेरे, मतलब मेरे जो प्रैक्टिस है यहीं से है, आप कहीं भी बैठा सकते हो। मिड मतलब ये ले लिया, ठीक है। आप देखो मिड हो गया, तो आप सीधा इंप्लीमेंट कर देना, ए मिड पे बैठा है, देखो ए मिड पे बैठा देना, ठीक है। यही मैंने आगे करा होगा, देखो यहाँ पर ए बैठा दिया ना, ये देखो ए आ गया। अब ए से रिलेटेड पॉइंट मेरे को पास है, जब भी तो मैंने ये पॉइंट लिया, देखो ये था C sit second right of A. देखो ए से कंपेयर कर रहे हैं ना, किससे कर रहे हैं, ऑफ लिखा है, ऑफ के बाद ए लिखा है ना, तो ए से ही कंपेयर कर रहे हैं। C second right of A, तो सी सेकंड, देखो आप क्या करोगे, जल्दीबाजी में क्या स्टूडेंट करेंगे, एक राइट दो राइट सी यहाँ कर देंगे। पर देखो ये गलती नहीं करनी, छोटी छोटी गलती होती है, क्योंकि देखो यहाँ पर फेस भी आपको साथ साथ में रीड करने हैं। देखो इसका फेस बाहर है, अब ये बाहर फेस है, अंदर नहीं है। देखो अगर अंदर होता तो यहाँ पर राइट ठीक होता है एंटी क्लॉक, पर ये जब आपका बाहर देख रहा है तो आपकी कंडीशन बदल जाती है। जो क्लॉक होता है वो एंटी, और एंटी क्लॉक मतलब क्लॉक। मतलब कहने का मतलब ये है, जब अब हम यहाँ से क्या करेंगे, राइट काउंट करेंगे, तो हम राइट साइड में ना करके क्या करेंगे, लेफ्ट साइड में, क्योंकि ये बाहर देख रहा है। तो वन और सेकंड, तो सी मेरा यहाँ आएगा, यहाँ पर नहीं। ये बात का ध्यान रखना है इस तरीके से। देखो यही पॉइंट मैंने ले लिया, यहाँ पर आप देख सकते हो किससे हाईलाइट करा है, ऑरेंज से, और इसको मैं इंप्लीमेंट कर दूंगा सेकंड राइट। देखो सी इधर ही आएगा। ये छोटी छोटी पॉइंट बातें यहाँ पर रखना। अब देखो क्या करना है, सी आ गया, ए आ गया। अब सी ए से कोई रिलेटेड पॉइंट मिल जाए तो मेरे लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा। देखो आगे चलता हूँ मैं, अब पढ़ता हूँ क्या लिखा है, only two friends sit between C and E. अब देखो क्या बोला, ओनली का मतलब फिक्स है, केवल दो लोग बैठ, दो लोग मतलब दो फ्रेंड्स से कोई भी बैठते हैं सी और ई के बीच में। देखो सी तो मेरे पास है, क्या मैं ई ले सकता हूँ? हाँ ले सकता हूँ। तो देखो मैं काउंट करूंगा इसको, ये दोनों तरफ काउंट होगा, जैसे मैं सर्कल में करता था ना वैसे ही। देखो सी है तो देखो एक दो, तो ई इधर भी आ सकता है, ठीक है, और एक दो तीन ई इधर भी आ सकता है, कहीं पर भी आ सकता है। देखो अभी मैं आगे चलता हूँ, ये देखो एक मिनट, मैं इसको एक मिनट एक मिनट यहाँ से इसको पॉइंट लेता हूँ। देखो लिखा ना only two friends between C and E, तो देखो सी यहाँ पर है तो ई आपका यहाँ आ सकता है या यहाँ आ सकता है। शायद इसमें पॉसिबिलिटी बनाना मैं भूल गया, कोई नहीं हम साथ साथ में बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो ये तो फिक्स है सी और ए, तो देखो ई इधर भी आ सकता है, या शायद जल्दीबाजी में बनाना भूल गया मैं। तो देखो only two friends between C and E, देखो सी यहाँ पर है तो पहले इधर काउंट करो, एक दो तीन ई आ रहा है, ठीक है। और देखो यहाँ पर काउंट करोगे, यहाँ पर सी में से यहाँ से बाहर काउंट करोगे, ये बाहर वाला चार चल रहा है, अंदर वाला एक दो एक दो तीन ई इधर आएगा, मतलब दो जगह ई आपका आ सकता है। तो इस तरीके से लेके चलना है, ठीक है। अब देखो मैं चलता हूँ आगे, इसको याद रखना इस तरीके से। मैं यहाँ पर आगे डायग्राम बना देता हूँ ताकि दिक्कत ना हो। एक सी यहाँ पर था, एक मिनट कहाँ है यहाँ पर, एक मिनट, हाँ यही है, ये वाला डायग्राम है, इसको लेते हैं। यहाँ पर था ना, देखो ये एफ को अभी छोड़ो, इसमें देखो कुछ मिसप्रिंट भी है, कोई बात नहीं। यहाँ पर देखो मैं लेता हूँ सी ए और एक दो ई, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है, F is immediate left of E. तो देखो क्या बोल रहा है, एफ is immediate, ये वाला पॉइंट मैं ले सकता हूँ क्योंकि मेरे पास ई आ गया। F is immediate left of E, देखो ई मेरा ये पहले वाली बाहर वाला डायग्राम है, इसका इमीडिएट लेफ्ट कौन सा होगा, यही तो होगा, देखो होगा नहीं होगा। देखो क्या बोल रहा है, एफ is immediate left, ये देखो पहले बाहर वाला डायग्राम चल रहा है, बाहर वाला देखो आप, क्योंकि इसमें दो डायग्राम इसलिए बनाने पड़े क्योंकि मैं इसमें लिख के नहीं लेके आया था, शायद स्किप हो गया। F immediate left of E, देखो ई से कंपेयर करेंगे, ई कहाँ देख रहा है अंदर, और लेफ्ट के लिए कहाँ काउंट करूंगा, क्लॉक एंटी क्लॉक। देखो क्लॉक की तरफ तो चलूंगा, मतलब कि घड़ी की तरफ, तो एफ इधर आ गया, ठीक है। बट देखो अंदर वाला डायग्राम सी ए ई यहीं पर ही है ना, पर मैं करूंगा F is immediate left of कौन किसके है, ई के। देखो ई तो मेरे पास है और ये कहाँ देख रहा है, अंदर ही देख रहा है, अंदर देख रहा है तो इमीडिएट लेफ्ट तो इधर ही आएगा ना क्लॉक, तो यहाँ पर आना चाहिए एफ, मतलब एफ, हाँ एफ, पर ऑलरेडी यहाँ पर तो ए बैठा है तो एफ कैसे आएगा, तो अंदर वाली पॉसिबिलिटी मेरी खत्म हो जाएगी। ये जो बाहर का डायग्राम है यही सही है, मतलब जो मैंने बनाया था वही ठीक है। तो अब मैं आगे चलता हूँ, देखो ये मैंने यहाँ पर बना दिया, अंदर वाला मैंने बता दिया कैसे, आप देख लेना यहाँ पर। देखो अब मैं चलता हूँ आगे, क्या बोल रहा है, G third right of H. देखो जी है कहीं एच है, देखो जी एच आपका देखोगे कहीं ना कहीं आएगा। देखो देखो third right of H, G third right of H, देखो यहाँ पर देखोगे आपको देखना पड़ेगा। देखो यहाँ पर देखो यहाँ पर एक दो तीन चार मेंबर तो हो गए, और देखो डी फेसिस क्या लिखा है, B faces D and immediate क्या कहते हैं not neighbour of सी। तो देखो अब मैं ना ये वाली पॉइंट ले लेता हूँ क्योंकि रिलेटेड नहीं है, मगर मैं इसको फिल कर सकता हूँ, क्या कहते हैं अप्लाई कर सकता हूँ। G third right of H, देखो मैं एच बनाता हूँ, पहले मैंने एच यहाँ पर बनाया, मान लो कहीं पर भी बना लिया क्योंकि ये तीन है जहाँ पर मतलब स्पेस है वहीं बनाऊंगा, और थर्ड राइट है तो देखो उसका थर्ड राइट जाओगे एक दो तीन, तो जी यहाँ आ जाएगा, ठीक है। और दूसरी मैं देखो यहाँ पर जाता हूँ, अब इसको हटा देना यहाँ से, ये इसमें तो कंडीशन बन गई। अब एच यहाँ बनाता हूँ तो अंदर ही देख रहा है एक दो तीन, तो जी यहाँ आना चाहिए, एफ बैठा तो जी यहाँ नहीं आ पाएगा, तो इधर कभी एफ नहीं आएगा, एच नहीं आएगा। और देखो एक दो तीन यहाँ हमने कर लिया, देखो यहाँ पर अब एच मैं यहाँ करता हूँ तो इसमें क्या है, जी थर्ड राइट है ना एच के, देखो एक दो तीन काउंट करो, देखो राइट कैसे करोगे, एंटी क्लॉक अंदर देख रहा है एक दो तीन, तो यहाँ पर आना चाहिए क्या कहते हैं जी, तो जी नहीं आएगा, ऑलरेडी कौन बैठा है हमारा ए बैठा है, यहाँ पर भी नहीं आएगा। अब देखो एच यहाँ रखता हूँ, थर्ड राइट का हम रोक एक दो तीन, तो जी इधर आएगा, एक दो तीन जी इधर आएगा, तो जी इधर भी फिर से नहीं आ पाएगा क्योंकि ए बैठा है। तो एक ही पॉसिबिलिटी है मेरे, मतलब कि एच यहीं पर ही आएगा, ठीक है। देखो यहीं मैंने इसको बनाया होगा, देखो यहाँ पर देखते हैं, ये देखो लिखा है ना G third right of H, देखो एच लिया और जी इसके थर्ड राइट ले लिया मैंने, देखो एक दो तीन जी। देखो यहाँ पर थोड़ा ये शायद मिस्टेक है, ये गलत चार्ट बन गया ये, तो देखो एच यहाँ पर लेना, एक दो तीन जी यहाँ आएगा मेरा, ठीक है। अब देखो पॉइंट कर लेगा D D B faces D, मतलब ये है बी के सामने डी बैठा है and is not neighbour of C. देखो इस पॉइंट को कैलकुलेट करते हैं, क्या लिखा है डी बी फेसिस डी, मतलब बी फेस कर रहा है डी को, एंड एंड किसको बारे में बता रहा है, बी के बारे में, एंड मतलब कि बी नेबर नो नहीं होना चाहिए सी का, देखो सी यहाँ पर है, ठीक है। तो देखो बी नेबर यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पर नहीं आएगा, यहाँ पर नहीं आएगा। तो देखो ये थोड़ा ना डायग्राम गलत बन गया, बाकी इसको आप बना लेना सही तरीके से, ये फिर कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो पाएगी। तो देखो ये पजल इस तरीके से आप समझ पाओ पाए होगे किस तरीके से ये पजल बनाई है। तो बाकी देखो चलते हैं, देखो पजल ये आपकी बन जाएगी, जैसे भी मतलब बनानी हो ये बन जाएगी। देखो इसको देखो मैं चेक कर लेता हूँ एक बार यहीं पर, G third right of H, हाँ जी इधर ही आएगा, ये गलत बन गई है। बाकी देखो इसी के बेसिस पर जो डायग्राम बना, बाकी तो समझ गए, इसी के बेसिस पर हम क्वेश्चंस देख लेते हैं। आप मान लो ये डायग्राम फिलहाल ठीक है, बाकी मैंने पजल पूरी समझा दी। Find the odd one out, देखो ऑड वन आउट के लिए सारे चेक करने पड़ेंगे। जी कहाँ पर आ रहा है, इधर आ रहा है, ए दे रखा है, ए को भी देखो, एफ कहीं दे रखा है, ये रहा, डी दे रखा है, हाँ, और सी दे रखा है, हाँ सी दे, देखो ये है ना, ये एक दो तीन चार, ये वाले तो देखो बाहर देख रहे हैं, डी है अकेला जो अंदर देख रखा है, तो ये मेरा ऑड वन डी होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी में। नेक्स्ट चलता हूँ, देखो क्या बोल रहा है, who sit second right of F. देखो सेकंड राइट ऑफ एफ को देखो, पर देखो ये बाहर देख रहा है तो सेकंड राइट कहाँ होगा, लेफ्ट साइड में, एक दो ए आना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी में है ए। आगे चलते हैं, how many person sit, देखो who who among the following person sit opposite to C. C के अपोजिट कौन है, देखो सी ये है, तो इसके अपोजिट तो यही बैठा है ना, सामने वाला ही तो अपोजिट है क्योंकि इनका फेस बाहर है, तो एफ आना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। अगले चलते हैं, देखो क्या बोल रहा है, what is the position of D with respect to A, मतलब कि डी की पोजीशन क्या है जब ए से हम काउंट करें, तो ए ये रहा और डी ये रहा, तो यहाँ से काउंट करो, देखो वन टू थ्री है और यहाँ से one two three four five, देखो फाइव वाला तो कोई ऑप्शन नहीं है तो उसको काट दो, थ्री वाला तो है वन टू थ्री, तो थ्री क्या आना चाहिए, लेफ्ट या राइट, थ्री मेरा राइट आना चाहिए क्योंकि ये बाहर देख रहा है, थर्ड राइट है ऑप्शन नंबर ए में। आगे चलते हैं, देखो क्या बोल रहा है, how many person sit between H and F. देखो एच ये रहा, एफ ये रहा, तो काउंट करोगे ना, दोनों तरफ काउंट करोगे, यहाँ पर तो दो आ रहे हैं, एक दो तीन, यहाँ चार आ रहे हैं, तो मैं आंसर नहीं बता सकता क्योंकि आइदर और का आना चाहिए, आइदर फोर या टू, तो मैं सी एंड डी इसको करूँगा। देखो इस तरीके से यहाँ पर ये पजल सॉल्व होती है। इसका पी डी एफ लेना है तो यहाँ से ले लेना, और ये साथ में क्या कहते हैं यूट्यूब चैनल को इसको सब्सक्राइब कर लेना। तो देखो इस क्लास को यहीं पर एंड करते हैं, फिर नेक्स्ट पजल में मिलता हूँ मैं, जो भी इसकी नेक्स्ट सीरीज चल रही है एक नई पजल के साथ।